नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आखिरकार मायावती जी ने गठबंधन का ऐलान कर दिया है। जी हां दोस्तों, गठबंधन की शुरुआत बीएसपी सुप्रीमो ने कर दी है। और जो लोग ये कह रहे थे कि मायावती जी गठबंधन नहीं करेंगी, अकेले चुनाव लड़ेंगी, वो लोग आज झूठे साबित हुए। जो लोग लगातार प्रोपेगेंडा फैला रहे थे मायावती जी के बारे में, वो लोग आज झूठे साबित हुए। जी हां दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि 2024 का चुनाव आने वाला है, बस एक महीने के अंदर ही पूरा चुनाव हो जाएगा। इसलिए मायावती जी ने अपनी जो सक्रियता है, एक्टिविटी है, वो दिखा दी है। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और यहाँ तक कि गुजरात, राजस्थान, तेलंगाना, तमाम राज्यों में बसपा सुप्रीमो चुनाव लड़ने जा रही हैं। इस बीच दोस्तों, बसपा सुप्रीमो ने एक राज्य में गठबंधन करने का ऐलान कर दिया है। ऑफिशियली आधिकारिक रूप से मायावती जी ने ये कह दिया है कि हाँ, हमने गठबंधन कर लिया है। और दोस्तों, ये खबर आते ही जो खास तौर से बहुजन समाज है, S C, S T, OBC, minority समाज है, वो खुशी से झूम उठा है। तो दोस्तों चलिए बिना देर के आपको बताते हैं कि मायावती जी ने किस राज्य में कहां पर गठबंधन कर लिया है। दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यह है कि मायावती जी ने तेलंगाना में गठबंधन का ऐलान कर दिया है। जी हां दोस्तों, मायावती जी ने तेलंगाना में गठबंधन कर लिया है। और जो लोग ये कह रहे थे कि मायावती जी तेलंगाना में गठबंधन कभी नहीं करेंगी, केसीआर से कभी नहीं करेंगी, वो लोग आज फेल साबित हो गए। दोस्तों, ये गठबंधन कैसे हुआ वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इतना जानिए कि तेलंगाना में बीआरएस और बीएसपी का गठबंधन हो गया है। लोकसभा चुनावों को देखते हुए बीएसपी ने तेलंगाना में गठबंधन का ऐलान कर दिया है। इस वक्त की दोस्तों सबसे बड़ी खबर, केसीआर ने भी केसीआर ने भी बीआरएस और बीएसपी के गठबंधन का ऐलान कर दिया है। और इंजीनियर रामजी गौतम जो एमपी हैं, राज्यसभा सांसद हैं, उन्होंने भी ट्वीट कर दिया है कि ये ऑफिशियल हो चुका है, हम तेलंगाना में केसीआर की पार्टी जो बीआरएस है उसके साथ गठबंधन कर रहे हैं। साथ ही साथ ये ट्वीट देखिए, ये भी ऑफिशियली कर दिया गया है। डॉक्टर आर एस प्रवीण ने ट्वीट कर दिया है कि बसपा 2024 के लोकसभा के चुनाव में गठबंधन कर चुकी है, कर लिया है। तो दोस्तों, आखिरकार बहुजन समाज पार्टी ने एक राज्य में गठबंधन की शुरुआत कर दी है और माना जा रहा है ये सिर्फ यहीं नहीं रुकेगा, ये पंजाब में भी हो सकता है, ये हरियाणा में भी हो सकता है, उत्तर प्रदेश में हो सकता है, बिहार में भी हो सकता है और भी कई राज्यों, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में भी बसपा सुप्रीमो गठबंधन कर सकती हैं। और सबसे बड़ा गठबंधन कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में बनेगा। बहरहाल दोस्तों, जो सीट है वो भी आपको बताना चाहता हूं कि किन सीटों पर बसपा सुप्रीमो ने चुनाव लड़ने की हामी भर दी है। सीट शेयरिंग भी बाकायदा कर ली गई है कि केसीआर की पार्टी बीआरएस कितने सीटों पर लड़ेगी और बहुजन समाज पार्टी कितने सीटों पर लड़ेगी, ये भी तय कर दिया गया है। ऑफिशियली अनाउंसमेंट हो चुकी है, आधिकारिक घोषणा कर दी गई है। लेकिन दोस्तों ये जो गठबंधन हुआ है इसके पीछे श्रेय जाता है एक और एक शख्स, वो हैं R S Praveen. Doctor R S Praveen Kumar को ये पूरा श्रेय जाता है। दोस्तों याद करिए, 4 मार्च को आर एस प्रवीण ने ऐलान कर दिया था कि हम बीआरएस के साथ गठबंधन कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही आर एस प्रवीण ने यह कहा कि हम केसीआर के साथ गठबंधन कर रहे हैं, लोगों ने तुलना शुरू कर दी चंद्रशेखर आजाद रावण और आर एस प्रवीण के बीच। लोग कह रहे थे कि भाई केसीआर से चंद्रशेखर मिल रहे हैं, तब आलोचना हो रही थी, अब आर एस प्रवीण क्यों मिल रहे हैं, इन्हें क्या केसीआर की पार्टी बीआरएस के साथ गठबंधन करना चाहिए। आर एस प्रवीण को उस समय तमाम आलोचनाओं को सामना करना पड़ा था। तमाम बहुजन के जो न्यूज़ चैनल हैं वो भी इनकी आलोचना कर रहे थे कि आर एस प्रवीण को इस तरह केसीआर से नहीं मिलना चाहिए था। दरअसल लोग ये माहौल बना रहे थे कि जो केसीआर हैं वो संविधान विरोधी बातें करते हैं और एक संविधान विरोधी व्यक्ति से आर एस प्रवीण साहब को नहीं मिलना चाहिए। तो ये बातें चल ही रही थी उस दौर में। दोस्तों याद करिए, उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और बीएसपी के बीच गठबंधन की बातें हो रही थी, अभी भी हो रही हैं। उसके बाद मायावती जी ने 9 मार्च को एक ट्वीट कर दिया। ट्वीट में साफ तौर पर उन्होंने कह दिया कि बीएसपी 2024 के लोकसभा चुनाव में अकेले अपने बलबूते चुनाव लड़ेगी, किसी से कोई गठबंधन नहीं करेगी और जो गठबंधन की बातें करते हैं वो एक अफवाह है, ये सिर्फ और सिर्फ लोगों को भ्रमित करने का काम करते हैं। ये बसपा सुप्रीमो ने दोस्तों कहा है। अब सोचिए, बसपा सुप्रीमो ने एक ट्वीट किया, आधिकारिक रूप से ऐलान किया कि हम कहीं कोई गठबंधन नहीं कर रहे हैं, लेकिन एक राज्य में वो गठबंधन कर रही हैं और दोस्तों ये राज्य है तेलंगाना और इसका पूरा श्रेय जाता है डॉक्टर आर एस प्रवीण को। अब डॉक्टर आर एस प्रवीण की काफी तारीफ हो रही है इस गठबंधन को लेकर। दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं कि कौन-कौन सी वो सीटें हैं जहां पर बीएसपी चुनाव लड़ रही है। दोस्तों वैसे तो तेलंगाना में 17 लोकसभा सीटें हैं, लेकिन जो खबर निकल कर आ रही है, बीएसपी ने 2 सीटों पर तेलंगाना में गठबंधन किया है। तेलंगाना में बसपा और बीआरएस में गठबंधन हुआ है तो लोकसभा में बसपा को 2 सीटें मिल रही हैं। ये सीटें जान लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण सीट दोस्तों। एक तो है तेलंगाना की हैदराबाद लोकसभा सीट, बहुत महत्वपूर्ण सीट है दोस्तों। हैदराबाद लोकसभा सीट वो सीट है जिससे ओवैसी साहब हमेशा चुनाव जीत कर आते हैं। और दूसरी सीट है नगर कुरनूल की सीट। नगर कुरनूल जो सीट है दोस्तों, आपको बताना चाहता हूं, ये सीट है एससी समाज के लिए आरक्षित है और हैदराबाद सीट जनरल के लिए है। यानी हैदराबाद पर कोई भी चुनाव लड़ सकता है, कोई भी किसी भी जाति धर्म का व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है, लेकिन जो नगर कुरनूल सीट है उस पर सिर्फ और सिर्फ दलित समाज का व्यक्ति ही प्रत्याशी होगा। तो जो गठबंधन हुआ है पंद्रह और दो, बीआरएस ने पंद्रह सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है, जबकि बीएसपी ने दो सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। तो दोस्तों आखिरकार तेलंगाना में बहुजन समाज पार्टी ने गठबंधन कर लिया है। अब कई लोग ये सवाल खड़े कर रहे हैं कि भाई सिर्फ दो सीटें आपको मिली हैं। दोस्तों यहां दो सीटें नहीं, यहां पर दरअसल एक शुरुआत की जरूरत थी। लोग कई तरह की आलोचना कर सकते हैं, सवाल खड़े कर सकते हैं कि भाई दो सीटें मिली, एक सीटें मिली, तमाम तरह के उसमें नुक्स निकाल सकते हैं, मीन मेख निकाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर एक सीट ही बसपा जीत जाए तो दोस्तों ये बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि अभी दक्षिण भारत में बीएसपी ने कोई लोकसभा सीट नहीं जीती है और माना जा रहा है इस बार तेलंगाना में बीएसपी अपना खाता खोल लेगी। नगर कुरनूल सीट है, खासतौर से एससी के लिए आरक्षित है। यहां काफी मजबूत मानी जा रही है बीएसपी और काफी मजबूत स्थिति में यहां पर बीएसपी है। और ऐसे में केसीआर यहां उम्मीदवार नहीं उतारेंगे तो जाहिर तौर पर पूरा का पूरा जो लाभ है नगर कुरनूल में वो बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी को ही इसका फायदा मिलेगा। दोस्तों इस गठबंधन को लेकर कई सारे लोग सवाल खड़े कर रहे हैं तो कुछ लोग खुशी का इजहार भी कर रहे हैं। अब देखिए, झंझर राहुल ने लिखा है, मान्यवर साहब राजनीति का वो चमकता सूरत थे जिनकी चमक आज भी बरकरार है, आज भी बहुजन समाज का मार्गदर्शन कर रहे हैं, नमन मान्यवर साहब। तो यहाँ पर लगातार लोग तारीफ कर रहे हैं, जो आर एस प्रवीण हैं उनकी खूब तारीफ हो रही, खूब प्रशंसा हो रही है कि आर एस प्रवीण ने वो करके दिखाया जो शायद बहुजन समाज पार्टी में कोई नेता दूसरा कर सकता है। दोस्तों खुद ही गठबंधन की बातचीत की शुरुआत आर एस प्रवीण ने की थी। उसके बाद उन्होंने रामजी गौतम को ये संदेश भेजा। उसके बाद रामजी गौतम हैदराबाद गए। रामजी गौतम, केसीआर और आर एस प्रवीण के बीच वार्ता हुई, बातचीत हुई और आखिरकार अब गठबंधन का ऐलान कर दिया गया है। तो दोस्तों इस गठबंधन से बहुत सारा फायदा मिलेगा, खास तौर से दक्षिण भारत में भी बीएसपी अपना खाता खोल लेगी। तो दोस्तों जहां मायावती जी ने गठबंधन नहीं करने का फैसला किया था, वहीं एक राज्य में गठबंधन हो चुका है। मैं आपको ट्वीट का जो दोस्तों सार है बताना चाहता हूं। ट्वीट में ये नहीं लिखा था कि वो किसी क्षेत्रीय पार्टी से गठबंधन नहीं करेंगी। दोस्तों, आपको बताना चाहता हूं, वो पार्टी ना तो इंडिया गठबंधन का हिस्सा है और ना ही एनडीए गठबंधन का हिस्सा है, इसलिए भी बीएसपी को वहां गठबंधन करने में आसानी हुई, कोई दिक्कत नहीं आई। हालांकि कुछ लोग कह रहे थे कि एआईएमआईएम और बीआरएस और बीएसपी का गठबंधन तेलंगाना में होगा, लेकिन अब साफ तौर पर यहां दिख रहा है कि एआईएमआईएम तो गठबंधन में नहीं है, क्योंकि हैदराबाद सीट पर बीएसपी अपने उम्मीदवार उतारेगी, बीआरएस का कोई यहां प्रत्याशी नहीं होगा। तो जाहिर तौर पर जो बहुजन समाज का प्रत्याशी होगा उसका जो मुकाबला होगा असदुद्दीन ओवैसी से होगा। एआईएमआईएम चीफ ओवैसी से उनका मुकाबला होगा। दोस्तों, हैदराबाद में कुल मिलाकर बहुत ही तगड़ी फाइट होगी और इस गठबंधन से कहीं ना कहीं जो बहुजन समाज पार्टी की जो पैठ है और बढ़ेगी, बहुजन समाज पार्टी की शख्सियत में और इजाफा होगा, क्योंकि अभी पार्टी को प्रसार प्रचार करने की और ज़रूरत है दक्षिण भारत में खासतौर से। वैसे तेलंगाना में भी बीएसपी अपना धमक दिखा चुकी है, आंध्र प्रदेश में भी संगठन को मजबूत किया जा रहा है, जम्मू कश्मीर से लेकर तेलंगाना और दोस्तों तमाम पूरे भारतवर्ष में बीएसपी अपने संगठन को मजबूत करने का काम कर रही है। लेकिन ये बहुजन समाज के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि bsp telangana में गठबंधन कर चुकी है। तो भले ही दो सीटों पर ही समझौता हुआ, लेकिन कम से कम देर आए दुरुस्त आए, कम से कम गठबंधन की शुरुआत तो हुई। दोस्तों, इसलिए तारीफ होनी चाहिए कि गठबंधन किया। अब लोग इंतजार इस बात का कर रहे हैं कि तेलंगाना में तो हो गया, क्या उत्तर प्रदेश में भी होगा? दोस्तों, माना जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में भी गठबंधन हो सकता है, क्योंकि जैसे ही आचार संहिता लगी, आचार संहिता लगने के बाद या उसके दो चार दिन के बाद माना जा रहा है कि बीएसपी सुप्रीमो अकेले नहीं लड़ेंगी। और जो ट्वीट उनका था वो सिर्फ और सिर्फ लोगों को ये संदेश देने का, बहुत सारी चर्चा चल रही थी उस समय, इसलिए मायावती जी ने आकर उस डिबेट को, उस चर्चा को विराम लगाने की कोशिश की थी और इसीलिए आकर ट्वीट करके कहा कि हम गठबंधन नहीं कर रहे हैं, आप लोग ऐसी खबरें क्यों फैला रहे हैं। तो बहरहाल दोस्तों, कुल मिलाकर देर आए दुरुस्त आए, बसपा सुप्रीमो ने गठबंधन कर लिया है। तेलंगाना में बीएसपी और बीआरएस का गठबंधन हो चुका है। बीएसपी दो सीटों पर नगर कुरनूल और हैदराबाद सीट पर अपने प्रत्याशी उतारने जा रही है। पूरे देश में बीएसपी इस बार चुनाव लड़ रही है। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आपसे मेरा सीधा सा एक सवाल है, जिस तरीके से बीएसपी और बीआरएस का गठबंधन हुआ, इस गठबंधन को आप कैसे देखते हैं? अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय संविधान।